Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे Assessment Worksheet No. 12, 4 Class 10th सामाजिक विज्ञान की बच्चों ए वक्षीट है जो आपके लिए 29th of November 2021 के लिए शेडिूल की गई है आज की जो वक्षीट है प्यारे बच्चों उसमें आपको 10 MCQs दिये गए हैं जिनके आंसर आपको करने हैं वक्षीट चूप करने से पहले प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए पहला कोशिन है एक ऐसे समास की कलपना जो इतना आदर्श है कि उसको साकार होना लगबग एसंबव होता है क्या कहलाता है तो वो क्या कहलाता है वो कल्पना आदर्श कहलाता है यह जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ठीक है बाकी option आपको निरंकुषवा दे और भी दोनों या यह दिये गई है नेक्स्ट है नमबर टू प्रितम जो है वो एक क्रशक है बताइए वह आर्थ व्यवस्ता के किस छेतरक में काम करता है तो प्रितम जो है वो एक क्रशक है तो क्रशी जो है वो किस छेतर में आती है वो एक प्राथमिक छेतर में आती है यह जो है इसका राइट आंसर हो तीसरा है श्रिलंका ने डैश की नीती अपनाई श्रिलंका ने बहु संख्यकवाद अल्प संख्यकवाद उदारवाद या इन में से कोई नहीं तो कौन सी नीती श्रिलंका ने अपनाई थी तो बच्चो श्री लंका ने बहु संख्यक वाद की नीती अपनाई थी ए जो है इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा तो फॉस्ट का ए है सेकिंड का ए है थर्ड का भी आंसर आपका ए रहेगा next देखिए question number 4 है पैट्रोल किस प्रकार का संसाधन है नवी करनिये है जैव है प्रवा है या ए नवी करनिये है तो पैट्रोल बच्चो वो ए नवी करनिये है एक बार खतम होने के बाद दोबारा जो है उसको प्राप्त नहीं किया जा सकता तो ए नवी करनी योग्य है question number 5 है डैश एक ऐसी फसल है जिसका उप्योग खादन वे 4 दोनो रूपों में होता है यहू अरहर मक्का चावल आपको उप्शन दिए गए हैं सही आंसर रहेगा मक्का ठीक है मक्का एक ऐसी फसल है जिसका उप्योग खादन शारा दोनो रूपों में होता है next question number 6 बहता हुआ जल मृतिका युक्त मृदाव को काटते हुए गहरी वाहिकाएं बनाता है और इन वाहिकाओं को क्या कहा जाता है तो बच्चों जो वाहिकाएं होती है उनको हम आव नलिकाएं कहती है ठीक है क्या कहेंगे आव नलिकाएं जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा आव नलिकाएं next देखिए question number 7 आपको दिया गया है question number 4 का आंसर D रहेगा fifth का आंसर C रहेगा sixth का आंसर आपका A रहेगा question number 7 है एक ऐसा राजनेतिक दर्शन जो परंपरा, स्थापित संस्थानों और रिवाजों पर जोर देता है और तेज बदलाओं के बजाए क्रमीक और धीरे-धीरे विकास को प्रात्मिकता देता है क्या कहलाता है तो ऐसा जो राजनेतिक दर्शन होता है उसको रुडिवाद कहा जाता है जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा रूडिवाद ठीक है तो सैंवंत का आंसर ए रहेगा नेक्स्ट देखिए कोशें नमबर एट है निमलिखित में से कौन सा कदम वी केंदरी करन को मजबूत करता है तो कौन सा कदम वी केंदरी करन को मजबूत करेगा केंदर सरकार का अधिक शक्ति शाली बनना वी राज्य सरकार को अधिक शक्ति शाली बनाना C कारियों का एसपस्ट वर्गी करन या उप्रोक्त में से कोई नहीं तो सही आंसर आपका B हो जाएगा राज्य सरकार को अधिक शक्तिचाली बना देंगे तो वीकेंद्री करन होता है नेक्स देखिए कोशे नमबर 9 है नीचे देगे प्रशन में दो प्राकतर एक संकल्पना दूसरा कार्ण दिया गया है तो आपको सही विकल्प चुनना है ठीक है संकल्पना दी गई है नीजी अस्पतालों में अधिकतर इलाज महंगा होता है तो बिल्कुल ठीक बात है कि अधिकतर रिलाज मेंगा होता है क्यों क्योंकि ये नीजी छेतरक के अंतरगत आती हैं तो इसका अंसर आपका A रहेगा क्योंकि दोनों ही सही हैं और इसकी सही वेक्ष्या भी कर रहा है A जो है आपका यहां से राइट अंसर हो जाएगा आपका A आप करते हैं हम कौशेन नंबर 10 है गलत जोड़े की पैचान कीजिए तो देखिए संग सूची पुलिस तो ठीक है तो संग सूची पुलिस जो है वो राज्य सूची में आती है तो यही पहला ही आपका गलत जोड़ा हो गया समवर्ती सूची सिक्षा है समवर्थी सूची में संग सूची और राजय सूची और राजय सरकार और केंदर सरकार दोनों ही फैसला लेती है ठीक है और राजय सूची में केवल राजय सरकार फैसला लेती है और समवर्थी सूची में दोनों लेती है संग सूची में केवल जो केंदर सरकार है वो फैसला तो संग सूची वो पुलिस जो है वो राज्य सूची वे अंतरगत आता है तो ये जो है आपका गलत हो जाएगा यानि नाइन्थ का अंसर भी ए रहेगा और टैन का अंसर भी आपका ए रहेगा तो ये थी आपके आज की SST की assessment worksheet I hope सभी students को ये clear है कोई भी doubt है तो आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और चैनल को subscribe कर लीजिए so thanks for watching मिलते हैं next वीडियो में next worksheet के साथ take care bye bye